गनेश चतूर्थी का परवन नावा सिटी उपकंड मुख्यालाई सहित पूरे शेत्र में धूमधाम के साथ मनाया गया सुबह से ही लोग बाजार से गनेश प्रतिमाई खरित कर अपने घरों में स्तापना करने के मकसद से ले जाते नजर आए लोग ढोलनागाडों के साथ यह प्रतिमाई ले जाने के दोरान गनपती बापा मोरिया के जैकारे लगाते भी देखे गए इसके बाद लोगों ने पूजा अर्चना की और भगवान गनेश की प्रतिमाई अपने घरों में दस दिन के लिए स्तापित की शहर के मुख्यबाग के गनेश जी मंदिर परिसर को इस पावन परव पर रंग बिरंगी फर्योग, गुबारों और आकरशक लाइटों से सजाया गया आचारे पंडित भेरुदत दादीच के सानिध्य में सुबावएदिक मंतरचार के साथ अभिशेक कर पूजा अर्चना की गई पंडित भेरुदत दादीच ने बताया कि हिंदु धर्म में भगवान गनेश प्रतम पूजणिय भगवान है उनकी पूजा किये बिना किसी भी शुब मंगल कारे की शुरुआत नहीं की जाती है इस दवरान गनेजी मंदिर में बड़ी संक्या में दर्शनार्थियों का सैलाव उमड़ पड़ा मंदिर परिसर के बाहर आने वाले दर्शनार्थियों और मेलार्थियों के लिए कई दुकाने भी लगाई गई जिन पर लोग खरीदारी करने के साथ ही खाने पीने की चीजों का आनंध लेते दिखाई दिए इस दोरान मेलारतियों के मन्दोरंजन के लिए बड़े बड़े जूले और डालर चक्री भी लगाए गए